दोस्तों, मैंने igear कंपनी के बहुत सारे प्रोडक्ट्स का रिव्यू किया है और मेरे पास एक और प्रोडक्ट आ चुका है। वैसे igear के बहुत सारे यूनिक प्रकार के प्रोडक्ट्स आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएंगे। ये भी काफ़ी यूनिक प्रकार का है। ये है desklite+ प्लस। ये बेसिकली डेस्कटॉप लैंप है जो कि कुछ यूनिक फीचर्स के साथ में आता है। इस video में मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ। और ये जो लाइट है ये सॉफ्ट एलईडी लाइट है। वैसे इस प्रकार का जो प्रोडक्ट है या फिर इस प्रकार के जो अन्य लाइट्स का मैंने रिव्यू किया होगा, अगर आपने मेरे वीडियोस देखे होंगे, मेरे चैनल को फॉलो करते होंगे, तो जितने भी ये जो लाइट्स हैं इन्हें आप वीडियोग्राफी के लिए या फिर फोटोग्राफी के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। वो कैसे, वो भी मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो दोस्तों, ये है igear कंपनी का desklite+ प्लस। ये एक table lamp है और इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है। वैसे बॉक्स के ऊपर कोई भी डिटेल्स नहीं दिया हुआ है, तो मैं आपको डायरेक्टली इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और यहाँ पर एक और बॉक्स है। अब यहाँ पर जो की स्पेसिफिकेशंस है वो मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर आपको कलर टेम्परेचर के बारे में जानकारी मिल जाएगी और इसमें 2000 एम एच की बिल्ट इन बैटरी है। वैसे जो लैंप है वो इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पर प्राइसिंग थ्री थाउजेंड रुपीज़ दिया हुआ है, लेकिन इसका प्राइसिंग अमेज़ॉन पर है two thousand three hundred and fifty rupees. ये एलईडी आई प्रोटेक्शन के साथ में आता है। चलिए अब ये जो बॉक्स है इसे मैं खोल देता हूँ। ये लीजिए, इस प्रकार से इस लैंप को पैक किया हुआ है और अंदर एक और चीज़ है, वो है यूज़र मैनुअल। तो ये देखिए, ये है यूज़र मैनुअल जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। फ़िलहाल ये जो लैंप है इसे मैं बाहर निकालता हूँ। थोड़ा सा भारी किस्म का है, इस पर ये प्लास्टिक लगा हुआ है। ये देखिए, इस प्रकार का है ये लैंप और ये इस प्रकार से खुल जाता है। फ़िलहाल देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में और क्या-क्या है। ये देखिए, एक और बॉक्स है, इसे मैं खोल देता हूँ। इसके अंदर ये केबल दिया हुआ है, ये USB to micro USB data cable है, जिसका उपयोग करके इसमें जो बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। तो ये देखिए, इस प्रकार का दिखता है ये डेस्कटॉप लैंप। इसे मैं यहाँ पर स्टैंड पर रख देता हूँ। वैसे इसे आप इस प्रकार से अनफोल्ड कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि एलईडी लाइट है, ये सॉफ्ट लाइट है और ये जो भाग आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। ये बटन है, टच सेंसिटिव बटन है, जिससे ये जो लाइट है ये देखिए इस प्रकार से ऑन होता है। तो तीन इंटेंसिटीज़ हैं, वन टू थ्री।
तो आपका जैसा रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप इसे सेट कर सकते हैं और एक बार ये ऑफ हो जाता है। नीचे igear का लोगो है और इसकी जो बिल्ड और फिनिशिंग है काफ़ी बढ़िया है। प्लास्टिक की बॉडी है लेकिन यहाँ पर लेदर टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है और पीछे की तरफ यहाँ पर कुछ बटन्स दिया हुआ है जिसका उपयोग करके जो डिस्प्ले है उसे आप सेटअप कर सकते हैं। लेकिन वो डिस्प्ले में आपको क्या मिलने वाला है मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। यहाँ पर एक बटन सेल बैटरी है, अगर आपको इसे निकालना है तो उसके लिए ऑप्शन दिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा स्टिकर है, पुल लिखा हुआ है इस पर, इसे मैं पुल करता हूँ ताकि जो बैटरीज है वो कांटेक्ट में आ जाए। इसमें म्यूज़िक भी है और ये देखिए, तो आप समझ गए होंगे कि ये क्या है। इसमें अलार्म भी है, आपको डेट और टाइम भी दिख जाता है और टेम्परेचर भी बताता है। ये देखिए, यहाँ पर माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है जिसका उपयोग करके इसमें जो बैटरी है जो बेसिकली इस लाइट को पावर देता है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। और ये जो एरिया है कैलेंडर एरिया, ये इस बटन सेल बैटरी से ऑपरेट होता है। तो जहाँ तक मुझे लगता है बैटरी लाइफ इस बटन सेल की हो सकता है कि छः महीने से लेकर एक साल तक हो सकता है, डिपेंड करता है कि आप इसे किस प्रकार से उपयोग करते हैं, क्योंकि इसमें अलार्म भी है। तो ये जो क्लॉक है और जो कैलेंडर है इसे अगर आपको सेटअप करना है तो उसके लिए यहाँ पर बटन दिया हुआ है, एम बटन, मोड बटन। ये जो मोड बटन है इससे फ़िलहाल तो अलार्म एक्टिवेट और डीएक्टिवेट हो रहा है। अप एंड डाउन ऑप्शन दिया हुआ है और ये एस ऑप्शन दिया हुआ है। इस एस ऑप्शन को मैं प्रेस करता हूँ और इस एस ऑप्शन से, मतलब कि सेटअप ऑप्शन, इससे आप टाइम और जो डेट है इसे सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं टाइम और डेट सेट कर लेता हूँ। तो ये लीजिए, टाइम और जो डेट है मैंने सेटअप कर लिया है। यहाँ पर जो एरो बटन दिया हुआ है, ये वाला जो एरो बटन है अगर मैं इसे प्रेस करूँ डाउन एरो, तो ये जो टेम्परेचर है इसे आप चेंज कर सकते हैं, फ़ारेनहाइट में चाहिए या फिर सेल्सियस में चाहिए। और ये वाला जो बटन है अप एरो, अगर मैं इसे प्रेस करूँ तो टाइम जो है आप 24 आवर्स फॉर्मेट में सेट कर सकते हैं या फिर 12 आवर्स फॉर्मेट में। तो ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो इस table lamp को आप ये देखिए इस प्रकार से सेटअप कर सकते हैं आपके डेस्क पर। और अगर आपको लाइट चाहिए तो आप इसे एक बार टैप करेंगे, टच सेंसिटिव बटन है, एक और टैप, जो इंटेंसिटी है लाइट का वो इंक्रीज हो जाता है। और ये देखिए तीन ऑप्शंस आपको मिलते हैं। मैं यहाँ पर जो मेरा मेन लाइट है इसे ऑफ करता हूँ ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि ये जो लैंप है इसका लाइट इंटेंसिटी कैसा है। ये मैक्सिमम है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आप product photography के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। तो मेरे पास ये कैमरा है और इससे मैं ये जो पबजी का कैरेक्टर है इसका फ़ोटो मैं शूट करने वाला हूँ। ये मैंने नॉर्मल कंडीशन में शूट किया है, इस लैंप को ऑन नहीं किया है। और अब मैं इस लैंप को ऑन करके एक और शॉट लेता हूँ।
वैसे ज़्यादा डिफरेंस तो आपको दिखने वाला नहीं है क्योंकि ये जो मेन लाइट्स है ये ऑन थे, तो मैंने जो मेन लाइट्स है उसे ऑफ कर दिया है और एक और लाइट को मैं ऑफ कर देता हूँ ताकि ऑलमोस्ट डार्क एनवायरनमेंट हो। और अब मैं जो इंटेंसिटी है इसे कम पे रखता हूँ। इस लाइट का एक और फ़ायदा है कि आप इसे किसी भी एंगल में इस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं, तो जो product photography है उसके लिए काफ़ी काम में आ सकता है ये। तो मैं इसी प्रकार का जो ट्रिक है इसका उपयोग करके कुछ शॉट्स आपको शूट करके बताता हूँ। तो मैंने पबजी कैरेक्टर के बहुत सारे शॉट्स लिए हैं और उसके लिए मैंने ये जो लाइट है इसका उपयोग किया है। और मैं आपको बता दूं कि मैंने इस प्रकार से और इस प्रकार से लाइट को प्लेस करके, मतलब कि आपके क्रिएटिविटी पर डिपेंड करता है, उस प्रकार से आप इस लाइट को एडजस्ट कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली फ़ोटो शूट कर सकते हैं। अब देखिए ये जो लैंप है इसे आप इस प्रकार से एक्सटेंड कर सकते हैं और इतना तक आप इसे बेंड कर सकते हैं। और ऑफ कोर्स तीन इंटेंसिटी ऑप्शंस अवेलेबल है, तो उनका उपयोग करके जैसा आपका लाइटिंग रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप शॉट्स शूट कर सकते हैं। तो product photography के लिए ये काफ़ी काम में आ सकता है। ये देखिए इस प्रकार का लाइटिंग कंडीशन आप क्रिएट कर सकते हैं product photography के लिए। आज की तारीख में काफ़ी लोगों ने अपने घर को ही ऑफिस बना दिया है, तो ये जो desk lamp है खास करके काफ़ी काम में आ सकता है अगर आप रात को काम कर रहे हैं तो। और ऑफ कोर्स जैसे कि मैंने आपको बताया product photography के लिए भी ये काफ़ी हद तक काम में आ सकता है। बहुत कुछ आपके क्रिएटिविटी पर डिपेंड करता है। इस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको अधिक जानकारी देता हूँ। ये मल्टी फंक्शनल लैंप है, इसमें कैलेंडर है, क्लॉक है, अलार्म फंक्शंस है, आपको इंडोर टेम्परेचर भी बताता है। ये सॉफ्ट लाइट है, आई पर ज़्यादा स्ट्रेन नहीं आने वाला है। स्टडी के लिए, रीडिंग के लिए या फिर अगर आप ऑफिस वर्क कर रहे हैं उसके लिए बहुत ही बढ़िया है। इसमें 2000 एम एच की बैटरी है और आप इसे रिचार्ज कर सकते हैं। प्रीमियम फिनिशिंग के साथ में आता है, एक तरह से लेदर टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है, तो एलिगेंट किस्म का भी लगता है। इसका वजन तकरीबन 500 ग्राम के आसपास है। इस लैंप की अच्छी बात यह है कि आपको जैसा एंगल चाहिए उसे आप सेट कर सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट अमेजॉन पर अवेलेबल है, कीमत है 2350 रुपीज़। जहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा और ख़ास करके अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं कि आप इसे किसके लिए उपयोग करेंगे, product photography के लिए या फिर नॉर्मल यूसेज के लिए, स्टडीज़ के लिए, ऑफिस के लिए। कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस video को लाइक कीजिए और देखते रहिए।